चेनने सूपर किंग्स ने IPL 2024 के प्लेओफ के उम्मीदे कायम रखी है टीम ने मोजुदा सीजन के 61 मुकाबले में राजस्तान रोयल्स को पाँच विकिट से हराया इस जीस से CS के पोइंट स्टेबल में तीसरे नमबर पर आ गई है चेनने के पास 13 मेचों के बाद 14 अंखे दिन के पहले मेच में M.A. चिंद बरम स्टेडियम में राजस्तान ने टोस जीत कर बेटिंग का फेसला लिया राजस्तान ने पहले बेटिंग करते हुए 20 ओवर में 5 विकिट खोकर 141 रन बनाए और चेनने को 142 रन का टार्गेट दि राजस्तान के लिए रियान पराग ने 35 बोल पर नाबाद 47 रन की पारी खेली उनके अलावा दुरू जुरेल ने 28 यससवी जैस्वाल ने 24 और जोस बटलर ने 21 रन बनाए वही टार्गेट का पीछा कर रही चेनने के लिए सबसे ज्यादा रन कप्तान रितुरास गायकवा दूबे ने 28 रन बनाए राजस्तान की ओर से रवी चंदरन अस्वी ने दो विकेट जटके नांदरे बरगर और युजवेंदरे चेहल को एक एक विकेट मिला वहीं दूसरे मेच में रोयल चेलेंजस बैंगलून ने IPL 2024 में लगातार पांचवी जीत हासिल की टीम ने मोज चिन्ना स्वामी स्टेडियम में टोस जीत कर गेनबाजी चुनी बैंगलूरू ने होम ग्राउंड पर 20 ओवर में 9 विकेट पर 187 रन बनाए जवाब में दिल्ली 19.1 ओवर में 140 रन पर ओल आउट हो गई केमरन ग्रीन प्लेयर ओब दमेच रहे उन्होंने नाबाद 32 रन की पारी खेली साथ ही एक विकेट भी लिया RCB के ओर से रजट पाटिदार ने 32 बोल पर 52 रन की अर्दू सत्के पारी खेली जबकि विल जेक्स ने 41 रन बनाए विराट कॉली ने तीन चक्के के सहारे 27 रन बनाए केमरन ग्रीन ने नाबाद 32 रन की पारी खेली खलिल एहमद और रसिक सलाम को दो-दो विकेट मिले इशान सर्मा मुकेस कुमार और कुलदी ब्यादव को एक एक विकेट मिला डीसी के कपकान अक्षर पटेल ने 47 रनों की पारी खेली शाई होप गुंतिस और जेक फ्रेजर मेकर 21 रन बनाकर आउट हुए यस दयाल को तीन और लोकी फर्गुशन को दो विकेट मिले सोग प्रिल सिंग, मौमस, सिराज और केमरन ग्रीन को एक एक विकेट मिला दो बेटर्स रन आउट हुए